नमस्कार आप देख रहे हैं विराट 24 न्यूज मैं हूँ आपके साथ रूपा से मुरैना में याता यात विभाग के एक प्रधान आरक्षक को पिकप चालक वह उसके बैठे आधा दर्जन लोगों ने जम कर पीटा आरक्षक की गलती सिर्फ इतनी थी कि उसने अपनी सवारियों से भरी पिकप को रोकने की कोशिश की जब चालक ने वहान नहीं रोका तो आरक्षक चलती गाड़ी पर लटक गया हलाकि इसके बाद भी चालक ने गाड़ी नहीं रोकी और वहान को भगाता रहा तीन किलो मेटर तक वहन भागने के बाद आरोपियों ने गाड़ी रोकी और उसमें सवार सभी लोगों ने उतर कर आरक्षक की पिटाई लगा दी और वायरलेस सेट भी तोड़ दिया घटना शनिवार की है इस घटना का वीडियो वहां मौजूद लोगों ने बना लिया और वायरल कर दिया वीडियो वायरल होते ही यातायात विभाग वाग सिविल लाइन थाना पुलिस मौके पर पहुँची पुलिस ने वीडियो के आधार पर दो लोगों को गिरफतार कर लिया है तथा पांच अन आरोपियों को गिरफतार करने दबिश देई जा रही है प्रधान आरक्षक राकेश कुमार है यह है पूरा मामला मुरैना के बैरियर चौराहे से शनिवार को सवारियों से भरी मिनी लोडिंग गाड़ी जा रही थी जिसमें पीछे की तरफ पैर लटकाय सवारिया बैठी थी मौके पर मौजूद प्रधान आरक्षक राकेश कुमार ने उन्हें रोकना चाहा उन्होंने हाथ दिया लेकिन लोडिंग पिकप चालक ने गाड़ी नहीं रोकी जिसके बाद प्रधान आरक्षक राकेश कुमार ने ड्राइवर की खिड़की से हाथ डाल कर चाभी निकालन चाही तो उसने गाड़ी भगा दी हाथ फसा होने के कारण प्रधान आरक्षक ने आपको बचाने के लोडिंग के चालक की खिड़की के नीचे मौजूद पैरदान पर पैर रखा और लटक गया वहन चालक ने लोडिंग फिर भी नहीं रोकी और पूरी रफ्तार से भगा दी तीन किलो मीटर तक उसने प्रधान आरक्षक को लटकाते हुए लोडिंग भगाई और उसके बाद रोक दी लोडिंग रुपते ही चालक वह उसमें सवार लोग नीचे उतरे और उसे प्रधान आरक्षक को घेर कर उसकी पिटाई शुरू कर दी प्रधान आरक्षक बार बा पुलिस मौके पर पहुंची तब तक आरोपी भाग चुके थे बाद में सिविल लाइन थाना पुलिस ने दो आरोपियों को जिनके नाम कदीर खान वा फैजान खान है उनको गिरफतार कर लिया है दोनों हवालात में हैं बाकी पांच लोगों को पकड़ने के लिए पुलिस जो को यह उतार दो को से उतारा नहीं और गाड़ी और भगा दिया है आगे जाकर के मैं बार-बार इससे कहता रहानि मुझे उतार जाने दो लेकिन इसने नहीं उतार ने दिया मुझे पुलिस को ध्वारोरे नूट की कारवाई की जा रहाई है दो आरूप्रियों को Judithle models र झाल